Hi friends, welcome back to my channel women's health talk. और यहाँ पर हम बात करेंगे bra से रिलेटेड कुछ मिथक के बारे में, कुछ गलत फहमियाँ हैं जो अक्सर महिलाओं में हैं। आज हम उन गलत फहमियों पे बात करने वाले हैं जो कि आपकी bra से रिलेटेड है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मैं वर्षा स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और शुरू करने के पहले बता देते हैं आज के प्रोडक्ट के बारे में।
तो फ्रेंड्स, ये है आज का प्रोडक्ट। यह ब्यूटीफुल सी साड़ी जो कि आपको बहुत ही सुंदर कॉम्बिनेशन में मिलती है। ट्रेडिशनल कांचीपुरम साड़ी है और ये आपको कंट्रास्ट में मिल रही है। फैब्रिक कांचीपुरम है, कलर सी ग्रीन है। साड़ी की लेंथ 5.50 मीटर है, ब्लाउज मिलेगा 80 सेंटीमीटर का। तो ये बहुत ही इसमें छोटे छोटे से बूटे दिए हैं जिस पे गोल्डन कलर बने हुए हैं। बहुत ही सुंदर और हैवी बॉर्डर के साथ ये साड़ी है। आप इसको लेना चाहें तो आप डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। प्राइस है एक हज़ार रुपये।
तो सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा जो मिथक है, जो भ्रम है, वो ये है कि जो लोग महिलाएं bra नहीं पहनती हैं उनसे उनके breast लटक जाते हैं। तो ऐसा नहीं है। अगर आप टीनेज हैं और या यंग गर्ल हैं, आपका भी बेबी नहीं हुआ है, तो ये होना बहुत कम चांस होते हैं। ये कुछ जेनेटिक रीज़न हो सकते हैं जिसके कारण से breast लूज़ हो जाते हैं। फिर फिर bra पहनना क्यों ज़रूरी है? तो bra पहनने से आपका जो साइज़ है वो प्रॉपर साइज़ में बढ़ने में मदद करता है। इससे breast ढीले नहीं होते हैं बल्कि ये सपोर्ट करता है। साथ ही साथ जिन महिलाओं को breast में सूजन होती है, दर्द होते हैं, हैवी breast होते हैं, उनके लिए bra पहनना बहुत अच्छा होता है। तो इसलिए bra पहनी जाती है, ना कि आपके breast को टाइट करने के लिए। नेक्स्ट, जो रात को bra पहनकर सोना चाहिए तो आपके जो breast है वो टाइट रहेंगे, ऐसा नहीं है, यह बिल्कुल गलत बात है। रात को bra पहनकर नहीं सोना चाहिए क्योंकि अगर आप चौबीसों घंटे bra पहनकर रखते हैं तो उसके बेल्ट से आपके ब्लड सर्कुलेशन में प्रभाव पड़ता है, आपकी सांस लेने में दिक्कत हो सकती है और आपके नींद में दिक्कत होती है। इसलिए रात को bra नहीं पहननी चाहिए। नेक्स्ट है, वायर bra से cancer का खतरा होता है। ये बहुत बड़ी अफवाह फैली थी। तो वायर जो bra होती है उससे कोई ब्रेस्ट cancer नहीं होता है। ऐसा अफवाह फैली थी कि इसमें से कुछ टॉक्सिक पदार्थ होते हैं जो निकलते हैं, जो आपकी स्किन में चले जाते हैं और इसकी वजह से आपको ब्रेस्ट cancer के चांसेस हो जाते हैं या ब्रेस्ट cancer हो जाता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अच्छी सही फिटिंग की bra लेते हैं, चाहे आप आ, स्ट्रैप्स ब्रा ले या स्ट्रैपलेस ले या वायरलेस ले या वायर वाली ले या पैडेड ब्रा ले, अगर आपकी फिटिंग सही है, आपको कहीं से गड़ नहीं रही है, चुभ नहीं रही है, बेल्ट फिटिंग सही है, तो आपको कोई भी ब्रा किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है। पेट के बल सोने से breast का साइज़ बढ़ जाता है, ऐसा नहीं है। पेट के बल सोने के बहुत सारे रीजन होते हैं जिसकी वजह से आप मना किया जाता है कि पेट के बल सोना नहीं चाहिए। पेट के बल सोने से आपको ये जो फेफड़ों उन पर दबाव पड़ता है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है। और breast का साइज़ जो होता है वो जेनेटिक ही डिपेंड करता है आपकी फैमिली हिस्ट्री पर, तो वो उसी तरीके से ग्रोथ करते हैं। किसी के सो उल्टा या सीधा सोने से breast का साइज़ में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जो हैवी breast वाली महिला है उनको केवल स्पोर्ट्स ब्रा पहननी चाहिए, ऐसा नहीं है। हैवी breast वाली महिलाएं सभी तरह की ब्रा पहन सकती हैं। फिटिंग और बेल्ट और बॉडी पोस्चर का ध्यान रखना चाहिए। हाँ, स्पोर्ट्स ब्रा जो होती है वो हैवी breast वालों के लिए ज़्यादा कंफर्टेबल होती है क्योंकि वो इस तरीके से बनाई जाती है जो आपके breast को सपोर्ट करती है, तो जिसके कारण से उनको होने वाली जो हैवी breast की वजह से उनको दर्द वगैरह रहता है वो नहीं होता है, इसलिए उनके लिए काफ़ी कंफर्टेबल होती है, बहुत ही अच्छी होती है। तो स्पोर्ट्स ब्रा के अलावा भी और भी ब्रा आप पहन सकते हैं, जो मैंने एक प्रीवियस वीडियो बनाई है उसमें मैंने बताया हैवी breast वालों के लिए ब्रा कौन सी है और उनको किन चीज़ों का ध्यान रखना है।
ये सबसे बड़ा मिथ है।
कि breast जो आपका ब्रा का साइज़ है वो हमेशा फिक्स रहता है, तो ब्रा का साइज़ हमेशा फिक्स नहीं रहता है। जिस कंपनी की आप यूज़ कर रहे हैं ज़रूरी नहीं है कि दूसरी कंपनी में भी सेम साइज़ में आपको उसी नंबर पर वो ब्रा मिल जाए। इसलिए जब भी आप ख़रीदने जाते हैं तो एक बार उसकी फ़िटिंग ज़रूर चेक करें, या फिर आप एक ही ब्रांड यूज़ करते हैं तो सेम आपको एक ही नंबर पर मिलेगी। और वैसे भी हमारी बॉडी का साइज़ है वो कई बार चेंज होता रहता है, तो ये हमें खुद ही चेक करना पड़ेगा कि हमारे जो नंबर है वो चेंज हो गया है। नेक्स्ट, ब्रा को कभी भी washing machine में नहीं धोना चाहिए। ये सही बात है कि ब्रा को कभी washing machine में नहीं धोना चाहिए, लेकिन ये इसलिए नहीं कि उससे कुछ नुकसान होता है, बल्कि इसलिए क्योंकि जो ब्रा का जो फैब्रिक होता है वो बहुत सॉफ्ट होता है, उसमें हुक होते हैं, बेल्ट होते हैं, वो ख़राब हो सकते हैं। नेक्स्ट है, ब्रा को हमेशा दो दिन के बाद ही चेंज करना चाहिए। ये भी एक बहुत बड़ा मिथक है कि ऐसा करने से उसकी जो इलास्टिक है वो ख़राब नहीं होती है। ऐसा नहीं है, आपको वैसे भी हाइजीन की दृष्टि से रेगुलर ब्रा चेंज करनी चाहिए, इससे इलास्टिसिटी पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है, ब्रा के साइज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो ज़्यादातर महिलाएं यही करती है कि वो कैसी भी ब्रा लेती हैं और उसको पहनने लगती है। ये मोस्टली जो फैब्रिक इलास्टिसिटी वाले होते हैं उनके साथ में होता है, वो बस एडजस्ट कर लेते हैं और उसको पहनते हैं। तो इसमें आपकी जो फिटिंग है वो कहीं ना कहीं एडजस्ट करके बना लेते हैं, लेकिन यह बिल्कुल गलत तरीका है। इसके लिए आपका जो साइज़ है वही लेना चाहिए।
चाहे आप कॉटन में लें या फिर इलास्टिसिटी या फैब्रिक कैसा भी हो, तो स्ट्रेचेबल भी हो, तब भी आपको अपने नंबर की ही ब्रा लेनी चाहिए। तो ये कुछ मिथक थे ब्रा से जुड़े हुए। तो आई होप आपको ये अच्छे लगे होंगे और अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।